Welcome to this channel एक अनदर वीडियो के साथ। तो इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि बोगस कंपाउंड क्या है सीमेंट का। सीमेंट जब बनता है तो सबसे पहले ग्राइंडिंग होने के बाद, हीट होने के बाद जो है, हीट होने के बाद जो है नेक्स्ट स्टेप आता है क्लिंकर, हॉट क्लिंकर। उस क्लिंकर बन के आता है तो उसमें चार कंपाउंड बन के आता है। उस चार कंपाउंड को कहते हैं बोगस कंपाउंड। अगर ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें इससे जो बहुत सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाता है और जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाता है उस सारे क्वेश्चन इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो अगर इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देखते हैं तो मुझे उम्मीद है कि बोगस कंपाउंड का पूरा जो है आपका डाउट कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बोगस कंपाउंड। बोगस कंपाउंड होता क्या है? तो बोगस कंपाउंड सीमेंट जो है हीट होने के बाद जो बनता है उसमें से चार कंपाउंड बनता है, तो उसको हम लोग कहेंगे बोगस कंपाउंड। उसके बाद पहला कंपाउंड बनता है बोगस कंपाउंड में ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट, जिसे सेलाइट भी कहते हैं। ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट जिसे सेलाइट भी कहते हैं, जिसका केमिकल फार्मूला है C three A, C three A या फिर सी थ्री सी ए ओ, जिसे सिलिका सी ए ओ का होता है, ए एल टू ओ थ्री, जो चार से चौदह परसेंट जो है टोटल उसका वेट होता है हंड्रेड परसेंट में से। उसके बाद इसका फॉर्म होता है form within twenty four hours of addition of water in cement. जब सीमेंट में पानी दिया जाता है तो चौबीस घंटे के अंदर अंदर जो है ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट जो है बन जाता है। Responsible for maximum heat of hydration initial set responsible. तो क्या होता है कि जब पानी डालते हैं तो उसमें जो है मैक्सिमम हीट ऑफ हाइड्रेशन जो होता है वो ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट में होता है, और ये जो है जल्दी स्ट्रेंथ देता है। इनिशियल स्ट्रेंथ जो देने वाला देने का काम करता है वो है ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं बोगस आ सकता है कि ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट को सिलाइट भी कहते हैं, या फिर सिलाइट किसे कहते हैं, तो आपको ये ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट कहना पड़ेगा, या फिर उसका केमिकल फार्मूला पूछ सकता है, या फिर सबसे ज़्यादा हीट ऑफ हाइड्रेशन कौन सा देता है, कौन सा बोगस कंपाउंड देता है, तो आपको देना होगा ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट। ये तीन जो है आपको ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है अक्सर। Next tetra calcium aluminate ferrite. तो टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनेट फेराइट जो है दूसरा बोगस कंपाउंड है, और इसका जो है केमिकल फार्मूला है C four A F four C A O A L two O three F E two O three, ये हो गया केमिकल फार्मूला। इसका जो वेट होता है ten to eighteen percent of weight. It is also formed within twenty four hours of water addition of cement. ये भी पानी सीमेंट में मिलाने के 24 घंटे के बाद अंदर अंदर बन जाता है। Amount of heat of hydration rate is more with time decrease. It is also responsible for flash set. ये जो है ये भी हीट ऑफ हाइड्रेशन जो है एवरेज ऑन एन एवरेज जो है rate of rate of heat of hydration ज़्यादा होता है as compare to tri calcium aluminate. लेकिन अगर टोटल बल्क में हीट ऑफ हाइड्रेशन देखा जाए तो ट्राई कैल्शियम एलुमिनेट का ज़्यादा होता है, लेकिन rate of heat of hydration जो है टेट्रा कैल्शियम का एलुमिनेट का ज़्यादा होता है। क्वेश्चन बनता है ऑब्जेक्टिव का कि amount of heat of hydration जो है रेट किसका ज़्यादा होता है, तो इसमें होगा टेट्रा कैल्शियम एलुमिनेट का। अगर बल्क में पूछा जाए कि बल्क में ज़्यादा किसका होता है तो होगा ट्राई कैल्शियम एलुमिनेट का। तो ये आपको यहाँ से क्वेश्चन दो बनता है। तीसरा हमें आते हैं ट्राई कैल्शियम सिलिकेट, इसको C three S O C three S और three C A S I O two भी कहते हैं। इसका केमिकल फार्मूला है। वेट बाई पैंता forty five to eighty five percent. सबसे ज़्यादा जो सीमेंट में होता है वो ट्राई कैल्शियम सिलिकेट होता है, जो पैंतालीस परसेंट से पचासी परसेंट उसका जो है वेट होता है। It is suppose to the best cementing material and it's oil burn cement. कहता है कि जो सबसे अच्छा बर्न होता है, जो सबसे अच्छा बर्न होता है, तो बर्न होने के बाद जो सबसे अच्छा क्वालिटी का आता है उससे ही हम लोग कहेंगे ट्राई कैल्शियम सिलिकेट। और ये जो होता है बेस्ट सीमेंटिंग मटेरियल होता है, सीमेंटिंग मटेरियल्स में सबसे बेस्ट होता है। Responsible for early strength cement is initial set stage seven days strength. तो ये जो होता है सबसे पहले सेट होने में मदद करता है, शुरू में पहले का सात दिन में जो है ये शुरू हो जाता है, ये जो है सेट कर देता है अपना स्टेज में। उसके बाद नेक्स्ट देते हैं fourth di calcium silicate C two S और two C A S I O two. इसका वेट होता है पंद्रह टू पैंतीस परसेंट टोटल में से। It's formed very slowly after addition of water in cement may require year of its formation. It is impart resistant of chemical attack. तो डाई कैल्शियम सिलिकेट जो है बहुत ही लेटर स्टेज में जो है स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है, लेकिन इसका जो इसका जो काम है वो केमिकल रेसिस्टेंस से, केमिकल से अटैक होने से बचाता है। It's impart resistance of chemical attack, तो केमिकल अटैक से जो है बचाता है। Responsible for strength in later stage, ये जो है लगभग एक साल के बाद जो है अपना स्ट्रेंथ दिखाता है कि बेस्ट सीमेंटिंग मटेरियल कौन सा है। दो चारों ऑप्शन दे देगा, tri calcium, tri calcium aluminate, tetra calcium alumina, उसको डाई कैल्शियम सिलिकेट, तो आपको देना है ट्राई कैल्शियम सिलिकेट। इसका जो है प्रॉपर्टी जो है सीमेंटिंग प्रॉपर्टी, सीमेंटिंग मटेरियल सबसे बेस्ट होता है।
और इसके बाद जो है इसको वाटर में देख लेते हैं। तो हीट ऑफ हाइड्रेशन जो है इसका इंक्रीज डिक्रीज ऑर्डर में जो है सी थ्री ए सबसे पहले होता है, सबसे ज़्यादा हीट ऑफ हाइड्रेशन होता है, उसके बाद सी थ्री एस का होता है, उसके बाद सी फोर ए एफ का होता है, उसके बाद लास्ट में सी टू एस का होता है। मतलब सबसे ज़्यादा हीट ऑफ हाइड्रेशन होता है सी थ्री ए का और सबसे कम होता है सी टू एस का। उसी तरह रेट ऑफ हाइड्रेशन, और हाइड्रेशन का जो रेट होता है सबसे ज़्यादा होता है सी फोर ए एफ का, उसके बाद सी थ्री ए का, उसके बाद सी टू एस का, उसके बाद सी टू फाइव एस का, सी थ्री एस का, उसके बाद सी टू एस का। तो हीट ऑफ हाइड्रेशन में भी सी टू एस सबसे कम होता है और रेट ऑफ हाइड्रेशन में भी सी टू एस सबसे कम होता है। तो ये हो गया डिक्रीजिंग इंक्रीज ऑर्डर। इस दोनों को जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, लगभग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में इसको पूछा ही जाता है। तो अगर आप एक स्टूडेंट हो या फिर एक Civil Engineer हो तो इस सबको जो है आपको काफ़ी हद तक जानना ज़रूरी है। तो मैंने इस वीडियो के थ्रू bogues compound को सही तरीके से बताने का कोशिश की है। फिर भी अगर कहीं आपको डाउट है तो हम कमेंट करके पूछ सकते हैं। यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ।